हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने channel supporting of Pharmacy में। दोस्तों, आज के लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम लोग सॉल्व करेंगे बी Pharmacy 8th semester वालों का Biostatistics and research methodology का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। तो पेपर को बहुत ही आसान भाषा में पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे। बस आपको लेक्चर को ध्यान से देखना है और समझते हुए चलना है कि एग्जाम में किस तरीके से पेपर बनते हैं और किस तरीके से आपको सॉल्व करना है, क्योंकि इस सब्जेक्ट को लेकर के बहुत सारे स्टूडेंट बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो इस पेपर को कैसे सॉल्व करना है, कैसे क्वेश्चन आते हैं, इन सभी के बारे में हम बात करेंगे। इसमें सबसे पहले हम लोग सेक्शन ए के सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, फिर सेक्शन बी के सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, उसके बाद लास्ट में हम लोग सेक्शन सी के सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक, तो यही सीक्वेंस रहेगा, एक एक करके चलिए सॉल्व करते हैं। स्टार्टिंग हम लोग करेंगे सेक्शन ए से। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पे नए हों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन नहीं दबाएं दबा लीजिएगा, जिससे हमारी नई नई वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको सीधा और सीधा होम पेज पे ही मिल जाए। सेक्शन ए का सबसे पहला क्वेश्चन है वो है नल हाइपोथेसिस। अब नल हाइपोथेसिस क्या होता है इसके बारे में चलिए जानते हैं। तो अगर आप लोगों को याद होगा, मैंने आप लोग को बताया था टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस टेस्टिंग। इसमें आप लोग को बताया थे दो होते हैं, एक हमारा होता है नल हाइपोथेसिस और दूसरा हमारा होता है अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। तो नल हाइपोथेसिस क्या होता है? Null hypothesis state that are no significant, जिसके क्या होते हैं, कोई भी सिग्निफिकेंट नहीं होते हैं, डिफरेंस नहीं होते हैं, किसके बीच, दो सैंपल के बीच में। सिंपल सा मतलब जान लीजिए, दो सैंपल के बीच में कोई भी सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं होता है, उसे हम लोग नल हाइपोथेसिस कहते हैं। It is usually denoted by the symbol H zero. तो इसको किससे डिनोट करते हैं? इससे डिनोट करते हैं। और एक पॉइंट यहाँ पर दिया गया है कि मीन के दो ग्रुप के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं होता है नल हाइपोथेसिस में। तो ये आप लोग तीन पॉइंट लिखा गया है, आप लोग वीडियो को रोक करके लिख लेना। और उसी तरीके से एक पॉइंट और जान लीजिए, शायद इस बार एग्जाम में ये पूछ सकता है, write short note on alternative hypothesis. तो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या होता है, इसको आप लोग वीडियो को रोक करके लिख लेना, शायद एग्जाम में इस बार यही बन जाए क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है डिफाइन करना है Karl Pearson coefficient of correlation. तो चलिए इसको भी जानते हैं। क्वेश्चन यही था ना आप लोग का, Karl Pearson coefficient of correlation. देखिए यही है ना क्वेश्चन, थोड़ा सा इसको पीछे करता हूं तब आप लोग को दिखेगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन यही है, तो चलिए इसको समझते हैं। तो इस टॉपिक को आप लोग यूनिट फर्स्ट के कोरिलेशन वाले चैप्टर में पढ़े हुए हैं, जिसमें आप लोग को बताए थे कोरिलेशन क्या होता है। कोरिलेशन जो होता है एक लीनियर, लीनियर रिलेशनशिप होता है दो वेरिएबल के बीच का। क्या होता है कोरिलेशन? क्या होता है कोरिलेशन? जो होता है दो वेरिएबल के बीच का लीनियर रिलेशनशिप होता है। कोरिलेशन जो होता है मेजरमेंट होता है किसका? लीनियर एसोसिएशन टू वेरिएबल का। ठीक, दो वेरिएबल का क्या होता है, ये लीनियर एसोसिएशन होता है। समझ गए आप लोग। तो इसमें आप लोग को ये बात पढ़ना है जिसमें आप लोग को बताए थे Karl Pearson coefficient of correlation में ये क्या होता है, इसमें कैलकुलेट किया जाता है magnitude of the linear relationship between two variable. Karl Pearson और इन्होंने ही कौन सा टेक्निक को दिया था, इन्होंने दिया था क्वांटिटेटिव टेक्निक को, ठीक। And this technique is also known as Pearsonian coefficient of correlation and is extremely used practice. और ये जो होता है यूज किया जाता है प्रैक्टिस में, ठीक, और इसको डिनोट किया जाता है स्मॉल are से, ठीक। तो इसके बारे में आसान भाषा में बस दो पॉइंट अच्छे से लिख लेना, दो नंबर में क्वेश्चन बना है तो इससे ज़्यादा क्या आप लोग लिखेंगे। चलिए दो क्वेश्चन सॉल्व हो गया, तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा है वो आया हुआ है कॉन्फिडेंस इंटरवल क्या होता है, इसके बारे में लिखना है। तो चलिए जानते हैं। तो हेडिंग डाल लेना आप लोग, कॉन्फिडेंस इंटरवल क्या होता है। कॉन्फिडेंस इंटरवल जो होता है ये क्या होता है, तो कॉन्फिडेंस इंटरवल जो होता है मेन होता है हमारे your estimate के जो प्लस माइनस होते हैं उनके वेरिएशंस में जो that estimate होते हैं वो क्या होते हैं हमारे क्लास क्या होते हैं, कॉन्फिडेंस इंटरवल होते हैं, ठीक। क्लास इंटरवल आप लोग जान ही रहे हैं, मीन मीडियन मोड में आप लोग पढ़े हैं तो वो बात अलग है, लेकिन यहाँ पर कॉन्फिडेंस इंटरवल की बात किया जा रहा है, ठीक। This is the range of value you expect your estimate to fall between you read your test written a certain level of confidence, ठीक, जो कि लिखा जाता है वो हमारा होता है। तो इसके बारे में आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं आसानी से, इसको लिख दिए हैं। अगला क्वेश्चन है write the application of non parametric test. Non parametric test क्या होता है, चलिए इसको भी थोड़ा सा जान लेते हैं, उसके बाद जानेंगे इनका एप्लीकेशन क्या होता है। तो आप लोगों ने देखा होगा अपने सिलेबस में नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट जो है वो यूनिट थ्री का पहला वाला चैप्टर है। तो सबसे पहले थोड़ा सा दो लाइन जान लेते हैं कि नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट आखिर में होता क्या है, ठीक। जो नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट होता है इसे हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन फ्री टेस्ट भी कहते हैं। They do not have any underline population, इनमें कोई भी अंडरलाइन पॉपुलेशन नहीं होता है। तो इसको आप लोग को लेक्चर में बहुत ही आसानी से समझाएं, जो लोग देखे होंगे उन्हें पता होगा, लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन आया हुआ है पेपर में उसको समझते हैं। पेपर में आया हुआ है write the application of non parametric test. Non parametric test का एप्लीकेशन क्या होता है, यह अपरियंट होता है that there are number of factor जो कि इन्वॉल्व होते हैं चूजिंग वेदर या फिर not to use non parametric test, जिसमें हमारे होते हैं लेवल ऑफ मेजरमेंट होते हैं, सैंपल साइज होते हैं, सैंपल डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, ये सारी चीज़ें हमारे इसमें आते हैं। बहुत तेज़ी से इसको लिखे हैं, थोड़ा सा आप लोग ध्यान से पढ़ते हुए समझते हुए चलना, समझ में आ जाएगा, ठीक। It must be remember that for each main parametric test there are non parametric test available. यहाँ पर नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट अवेलेबल होते हैं। General this test fall into the following category, जिसमें क्या क्या होते हैं, test of difference between groups होते हैं जो कि इंडिपेंडेंट सैंपल होते हैं। कुछ क्या होते हैं, test of difference between variable होते हैं जिसमें क्या होते हैं, डिपेंडेंट टेस्ट होते हैं। और कुछ क्या होते हैं, टेस्ट ऑफ रिलेशनशिप होते हैं, किसके बीच का, वेरिएबल के बीच का। तो ये चीज़ें आप लोग इसमें लिख लेना। ये आपका एप्लीकेशन है, किसका एप्लीकेशन है, नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट का। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हम लोगों ने कहाँ तक क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, नॉन पैरामीट्रिक के एप्लीकेशन तक। अगला क्वेश्चन है डिग्री ऑफ फ्रीडम को डिफाइन करिए। तो चलिए जानते हैं क्या होता है इसका डिफाइन। तो क्या होता है डिग्रीज ऑफ फ्रीडम का मतलब क्या होता है, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम जो होता है ये रिफर करता है मैक्सिमम नंबर को लॉजिकली इंडिपेंडेंट वैल्यू के पास, ठीक, जो कि वेरी करता है डाटा सैंपल में, ठीक, जो कि क्या करता है, वेरी करता है डाटा सैंपल में। एंड डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होता है कैलकुलेट किया जाता है किसके द्वारा, by the subtracting one from the number of item within the data sample. ये हमारा होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो इसको आप लोग वीडियो को रोक करके लिखना चाहते हैं तो यहीं पर इसको लिख सकते हैं।
इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है define one tail and two tail test. One tail test क्या होता है एंड टू टेल टेस्ट क्या होता है, चलिए जानते हैं। सिंपल सा मतलब जान लीजिए वन टेल टेस्ट क्या होता है और टू टेल टेस्ट क्या होता है। देखिए वन टेल टेस्ट में क्या होता है, इसमें क्रिटिकल एरिया का एक डिस्ट्रीब्यूशन होता है वन साइडेड, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें क्रिटिकल एरिया का डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो क्या होते हैं, टू साइडेड टेस्ट होते हैं। बस यहाँ पर टिक लगा दिया हूँ, आप लोग बस इतना बात याद रखना। तो क्या लिखेंगे, a statistical test in which there are critical area of distribution is one sided, so that area is it is either greater than or less than a certain value but not both. And two tail test में क्या होता है, a method of calculating statistical significance in which critical area of a distribution is two sided and test whether a sample is greater than या फिर कह सकते हैं less than a certain range of value. तो इसको आसानी से आप लोग लिख लेना। मेन बात आपका यहाँ पर जो लिखा गया है इसको आप लोग टिक लगा लेना और ये बात लिखना इंपॉर्टेंट है इसमें। अगला क्वेश्चन है what is plagiarism. Plagiarism क्या होता है, चलिए इसको भी जान लेते हैं। तो प्लेगरिज्म क्या होता है आप लोगों को याद होगा, यूनिट थ्री के चैप्टर टू में आप लोग को बताया थे प्लेगरिज्म के बारे में। प्लेगरिज्म जो प्लेगरिज्म होता है इसका यूज किया जाता है अनदर ओरिजिनल वर्ड में या फिर कह सकते हैं अनदर आइडियाज में, ठीक, as though were your own. In art other word, other word में अगर कहें तो प्लेगरिज्म क्या होता है, एक कॉपिंग इन्फॉर्मेशन होता है, ठीक, दूसरे से कॉपी किया हुआ है इन्फॉर्मेशन होता है and not giving the author credit, क्या होता है, और ऑथर को क्रेडिट नहीं दिया जाता है इसमें। तो इतना बात आप लोग लिख सकते हैं, और भी लिखना चाहते हैं तो बहुत सारी चीज़ें इसमें लिखे गए हैं, लिख सकते हैं आप लोग। दो नंबर में क्वेश्चन पूछा गया है तो दो नंबर के हिसाब से ही लिखना, पूरा ज़्यादा बैठ के मत लिखने लगना, नहीं तो लॉन्ग क्वेश्चन आपका छूट जाएगा। अगला क्वेश्चन है define power of study. Power of study क्या होता है, चलिए इनके बारे में जानते हैं। तो आप लोगों को पता होगा पावर ऑफ स्टडी के बारे में पढ़े हुए हैं, नहीं पढ़े हैं तो अभी तुरंत आपको याद आ जाएगा। Power of study is the probability. Probability आप लोग कहाँ पढ़े हुए हैं, प्रोबेबिलिटी आप लोग यूनिट टू के चैप्टर टू में पढ़े हुए हैं, ठीक। तो क्या होता है पावर ऑफ स्टडी जो होता है प्रोबेबिलिटी होता है, जिसका क्या होता है that the study will detect pre determined difference is the measurement between the two groups, जिसमें क्या होता है दो मेजरमेंट डिफरेंट मेजरमेंट के ग्रुप क्या किया जाता है, मेजरमेंट किया जाता है। If it truly exist given a preset value of P A and same size N, ठीक। तो आप लोग इसको लिख लेना। और प्रोबेबिलिटी क्या होता है ये तो आप लोगों को याद ही होगा, इसमें आप लोग को बताए थे। इसमें प्रोबेबिलिटी का मतलब जान लीजिए संभावना होता है। जैसे मान लीजिए हमने एक सिक्का उछाला, अब सिक्का को उछाला तो आप बता सकते हैं कि हेड ही आएगा टेल ही आएगा, एकदम कंफर्म नहीं बता सकते हैं। लोग संभावना अनुमान लगाते हैं कि ये आ सकता है, ये हो सकता है, ठीक। तो अनुमान लगा करके बोलते हैं मेरा हेड मेरा टेल, ठीक। तो संभावना रहता है शायद हेड ही आ जाए, शायद टेल ही आ जाए, तो इसको हम लोग बोलते हैं प्रोबेबिलिटी, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आपको लेक्चर में बताए हुए हैं, बस पेपर को सॉल्व करा रहे हैं तो आसानी भाषा में समझते हुए चलिए। साठ क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आपको होमवर्क देता हूं, आप लोग जितना शार्ट लिख सकते हैं एकदम शार्ट लिखिएगा, ज़्यादा बड़ा मत लिखिएगा। एक क्वेश्चन आपको होमवर्क देता हूँ, standard error of mean. Standard error of mean आप लोग कहाँ पर पढ़े हुए हैं और थोड़ा सा इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है, बस आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। नहीं बताएंगे तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, आप लोग वहां से देख लेना। ठीक, लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आप लोग लिख लेना, आई वाला जो क्वेश्चन है नौवां क्वेश्चन, इसको दिया हूँ होमवर्क। ठीक, तो आप लोग इसको कमेंट बॉक्स में बताना, नहीं बता दे पाएंगे आप लोग तो कमेंट बॉक्स में दो दिन बाद चेक करना, वहां पर आंसर लिख करके दे दूंगा। ठीक, तो आप लोग वहां से लिख लेना। लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, report writing in the research study के बारे में। तो क्या होता है, चलिए इसको बारे में भी जान लेते हैं। अब देखिए report writing in the research study में क्या होता है। ये एक टाइप का क्या होता है, ये एक टाइप होता है रिपोर्ट जो होता है, रिपोर्ट का रिसर्च करना ये एक टाइप होता है जिसमें यूज किया जाता है साइंस का, इंजीनियरिंग का यूज किया जाता है, साइकोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। इनका मेन एम क्या होता है, इनका मेन एम यही होता है कि एकदम क्लियर रूप से लिखा जाए, कोई भी चीज़ का रिसर्च किया जा रहा है तो एकदम क्लियर लिखा जाए, कॉन्स्टिट्यूंसली रहे, ठीक, कॉन्स्टिट्यूंसली रहे, about your research topic, topic के बारे में जो लिखा जाए एकदम सही रहे, ठीक, topic so that reader can easily understand. जैसे मैं आपको यहाँ पर लिख के दे दिया हूँ और आप लोग इसको पढ़ नहीं पा रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, तो इसको मैं बोल भी दे रहा हूँ, थोड़ा बहुत आप लोग समझ जाएंगे। तो जो रीडर लोग रहते हैं, आप लोग रीडर लोग हैं, तो रीडर लोग आसानी से समझ सकें, इनका मेन पर्पज यही होता है। ठीक, तो ये प्रोसेस हमारा होता है रिपोर्ट राइटिंग रिसर्च स्टडी। तो रिपोर्ट राइटिंग क्या होता है, इसका मतलब होता है रिसर्च रिपोर्ट एक ऐसा टाइप होता है जिसमें हम लोग साइंस का यूज करते हैं, इंजीनियरिंग का यूज करते हैं, साइकोलॉजी का यूज करते हैं। इनका मेन एम यही होता है कि रिपोर्ट को इस तरीके से लिखा जाए कि जो रीडर लोग रहते हैं वो क्या कर सकें, इजीली समझ सकें, आसानी से समझ सकें। ठीक, ये होता है। तो समझ में आ गया आप लोगों को। इसी के साथ सेक्शन ए का सभी क्वेश्चन होता है समाप्त। अब हम लोग बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। अब सेक्शन बी में देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपका कहाँ से आया हुआ है, हाइपोथेसिस से। हाइपोथेसिस क्या होता है इसका डिफाइन लिखना है, हाइपोथेसिस में क्या-क्या टाइप होते हैं ये लिखना है, फिर इनके बारे में थोड़ा सा डिटेलिंग कर देना है सूटेबल एग्जाम्पल के साथ। ठीक, उसके बाद हम लोग दूसरा क्वेश्चन नहीं करेंगे, दूसरा क्वेश्चन थोड़ा सा आसान है, आप लोग भी इसको कर सकते हैं। फैक्टोरियल डिजाइन के बारे में आप लोग को यूनिट फाइव में कि फोर में समझाए हुए हैं, फैक्टोरियल डिजाइन जाकर के देख लेना। हम आपको ये क्वेश्चन करवाएंगे क्योंकि क्वेश्चन में आप लोग बहुत परेशान हो जाते हैं, क्वेश्चन बहुत हार्ड है, ऐसा है वैसा है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कराएंगे। थोड़ा सा हाइपोथेसिस को देख लीजिए पहले वाले क्वेश्चन को, फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब देखिए इसमें आप लोग को समझाए हुए हैं कि हाइपोथेसिस क्या होता है। हाइपोथेसिस एक ऐसा एजम्पशन होता है जो कि बना होता है, किस पे बेस होता है, सेम लिमिटेड एविडेंस कलेक्टेड के ऊपर बेस होता है। इसी को हम लोग हाइपोथेसिस कहते हैं, जो कि डिपेंड होता है किसके ऊपर, वेरिएबल एंड पॉपुलेशन के ऊपर जिसका यूज किया जाता है। रिलेशनशिप, किसके रिलेशनशिप, वेरिएबल्स के बीच के रिलेशंस के बीच में इसका यूज किया जाता है। ठीक, हाइपोथेसिस जो होता है टेस्ट, इसका यूज किया जाता है किसके बीच में, दो या फिर मल्टीपल वेरिएबल्स टेस्ट के रिलेशनशिप के बीच में इसका यूज किया जाता है, जिसे हम लोग रिसर्च हाइपोथेसिस कहते हैं। इनका ऑब्जेक्टिव भी आप लोग लिख लीजिएगा, क्योंकि भाई दस नंबर में क्वेश्चन बना हुआ है तो आपको इतना छोटा छोटा नहीं लिखना है, एकदम बड़े बड़े में अच्छे तरीके से लिखना है। मैं तो इसलिए छोटा छोटा लिखता हूँ जिससे आप लोग नोट्स अगर निकलवाएं तो कम पेज में ही निकल जाए, ज़्यादा आपका पैसा भी ना खर्च हो। ठीक, तो एग्जाम में ऐसा आपको नहीं लिखना है, एकदम बड़े बड़े अच्छे अच्छे में लिखना है। हेडिंग बड़ा बड़ा डाल के लिखिएगा, बीच में हेडिंग डालेंगे ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव ऑफ हाइपोथेसिस, तो ऑब्जेक्टिव लिखेंगे। फिर उसके बाद लिखेंगे टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस टेस्टिंग, कौन कौन से टाइप होते हैं, there are two types of hypothesis testing, कौन कौन सा होता है। पहला हमारा होता है नल हाइपोथेसिस, दूसरा हमारा होता है अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। उसके बाद एरर कौन कौन से आते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग में, दो टाइप के एरर आते हैं, type one error, type two error. अब फिर टाइप वन एरर क्या होते हैं, फिर टाइप टू एरर क्या होते हैं, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेल आप लोग लिख लेना। ठीक, अभी तक जो लोग को होमवर्क दिया था नौवां क्वेश्चन सेक्शन ए का, जो लोग नहीं कर पा रहे हैं, सोच रहे हैं कि होमवर्क दे देते हैं, ऐसा कर देते हैं, वैसा कर देते हैं, तो चलिए दिखा देता हूं, नहीं तो वो लोग परेशान हो जाएंगे और कमेंट बॉक्स में बहुत ज़्यादा मैसेज करने लगेंगे कि नहीं मिला आंसर, ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो हम लोग बात कर रहे हैं किसका, हम लोग बात कर रहे हैं इस क्वेश्चन का जो आपको होमवर्क दिया था, स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन और इसके सिग्निफिकेंस के बारे में। चलिए दिखा देता हूँ, नहीं तो बहुत सारे लोग परेशान हो जाएंगे। आप लोग इसका आंसर लिख लेना, आंसर यही है आपका नौवां का, स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन। और इनके सिग्निफिकेंस क्या होते हैं, सिग्निफिकेंस भी लिख दिया हूँ, वीडियो को रोक करके इसके स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। सेक्शन बी के तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है, इसमें सिक्सटीन चिल्ड्रन है, डाटा यहाँ पर दिया गया है। इसमें आप लोग को क्या कैलकुलेट करना है, बस सिंपली मीन को कैलकुलेट करना है और स्टैंडर्ड डेविएशन को कैलकुलेट करना है। इस क्वेश्चन को कॉपी में लिख दिया हूँ, इसको चलिए सॉल्व करते हैं। आप लोग इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इसी को कॉपी में लिखा हूँ और इसी को ही सॉल्व करूंगा। लेकिन इसमें केवल यही नहीं करना है, इससे पहले आप लोगों को मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी को पूरा का पूरा डिस्क्राइब करना है, उसके बाद इसको सॉल्व करना है। तो चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, उसके बाद इसको सॉल्व करते हैं। तो उस क्वेश्चन को यहाँ पर लिख दिए हैं। चलिए इस क्वेश्चन में सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी को थोड़ा सा हम लोग डिस्क्राइब कर लेते हैं। तो आप लोगों को पता होगा, इसको पहले वाले ही यूनिट में आप लोग को बता दिए थे कि मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी क्या होता है। मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी एक सिंगल वैल्यू होता है जिसका यूज किया जाता है एंटायर ऑफ सेट डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए। इसे एवरेज भी कहा जाता है, इस नाम से भी जाना जाता है एवरेज, या फिर मेजर ऑफ लोकेशन भी इसे कहते हैं। ठीक, इसमें हम लोगों ने पढ़ा है मीन, मीडियन, मोड, ये हमारे आते हैं मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में। अगर आप लोग को याद है तो मीन, मीडियन, मोड का एक छोटा छोटा आसान भाषा में इसका एग्जाम्पल रख सकते हैं। नहीं तो मीन क्या होता है, मीडियन क्या होते हैं, मोड क्या होते हैं, इनको भी थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसी के साथ अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो हम लोगों ने इसका आधा का आधा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। अब हम लोग को कैलकुलेट करना है मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में। डाटा यहाँ पर दिए गए हैं, सिक्सटीन चिल्ड्रन है, ठीक, तो इनके बारे में करना है। तो मीन का फार्मूला क्या होता है, मीन का फार्मूला क्या होता है, X one, X two, X three, मतलब sum of X upon N. Sum of X का मतलब क्या होता है, सबको इसको आप लोग को क्या करना है, लिख लेना है। और टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितना है, तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन टोटल आप लोग काउंट कर लीजिए, one two three four five six seven eight, ये सिक्सटीन पूरा का पूरा दिया गया है। ठीक, तो पहले इसको जोड़ेंगे और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन को लिख लेंगे और टोटल आप लोग जोड़ेंगे तो कितना आएगा, वन हंड्रेड और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन टोटल कितना है, 16 है, ठीक। इसको कट करेंगे तो हमारा मीन निकल के चला आएगा, मीन हमारा कितना होगा, 12 होगा। तो ये मीन के फार्मूले पर हम लोगों ने रख के solve किया। इसी तरीके से स्टैंडर्ड डेविएशन भी होता है। देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि डायरेक्ट मेथड लगाएं कि ग्रुपिंग मेथड लगाएं कि क्लास इंटरवल का मेथड लगाएं। क्वेश्चन में ऐसा तो कुछ लिखा नहीं गया है, तो सिंपल मेथड जो आपको पता है उसी मेथड का इस्तेमाल करना चाहिए। समझ गए आप लोग। बात करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में। स्टैंडर्ड डेविएशन में डायरेक्ट मेथड का सिंपली आसानी से जो आपका फार्मूला है इस फार्मूले पर रख के solve करेंगे। तो इसका फार्मूला ये होता है, तो ये फार्मूला होता है। तो इसमें आपको क्या करना है पता, सबसे पहले ये फार्मूला है, देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन जो होता है इसको हम लोग सिग्मा से डिनोट करते हैं। सिग्मा से डिनोट करते हैं, सिग्मा इक्वल टू कितना होता है, under root sum of x minus x bar का होल स्क्वायर अपान एन। तो यक्स बार क्या होता है, यक्स बार को लिखने के लिए यक्स बार का मतलब क्या होता है, अरिथमेटिक मीन। और अरिथमेटिक मीन का फार्मूला क्या होता है, sum of x upon N. तो sum of x upon N हम लोगों ने निकाला है, तो सबको जोड़ा है यहाँ पर, तो हमारा मीन यहाँ पर निकल के आया हुआ है 12। तो सिंपल रूप से यही यहाँ पर लिख देंगे यक्स बार की जगह पर, ठीक। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर केवल एक कॉलम बनाना है। इस कॉलम में आपको यक्स, यक्स का वैल्यू जो यहाँ पर पूरा का पूरा नंबर लिखा गया है, इसी को आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर इसको आप लोग लिख लेंगे, लिख लेना आप लोग, ठीक। तो इतना लिखने के बाद एक चीज यहाँ पर करना है, यक्स माइनस यक्स बार। तो यक्स बार आपका निकल के कितना आया है, 12 आया है, ठीक। तो यक्स में से यक्स बार को हमेशा घटाते हुए पूरा का पूरा चले जाएंगे। तो चलिए घटाइए, इसमें से इसको घटाइए, यक्स बार आपका निकल के आ गया है, देख लीजिए यहाँ पर, ठीक। तो इसको घटाएंगे तो हमारा वैल्यू यहाँ पर निकल के पूरा का पूरा चला आएगा। अब ये जो वैल्यू निकल के आया हुआ है ये क्या है, यक्स माइनस यक्स बार का वैल्यू यहाँ पर निकल के आ गया है। अब इनका स्क्वायर करना है, तो टू का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, टू का स्क्वायर करेंगे इक्वल टू फोर होगा, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होगा, वन का वन ही होगा, टू का फोर होगा। इस तरीके से इनका स्क्वायर कर लेना है। इनका जो वैल्यू निकल के आया एक्स माइनस एक्स बार, इनका स्क्वायर करेंगे तो ये निकल के आएगा। उसके बाद हम लोग टोटल करेंगे, total sum of x minus x bar का होल स्क्वायर इक्वल टू सबको जोड़ लेंगे तो कितना आएगा, थर्टी निकल के यहाँ पर चला आएगा। तो आपका देखिए इसका sum of x minus x bar का होल स्क्वायर यहाँ पर देखिए नीचे निकल के चला आया थर्टी। तो सिंपल रूप से यहाँ पर लिखेंगे थर्टी और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितना है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन पूरा का पूरा काउंट कर लेंगे तो सिक्सटीन आएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे सिक्सटीन, तो थर्टी अपॉन सिक्सटी लिखेंगे, इसको और कट करेंगे तो ये और छोटा हो जाएगा, ठीक, और छोटा हो जाएगा। उसके बाद अंडर रूट से इसको बाहर निकालेंगे तो अप्रोक्सीमेटली हमारा इतना आंसर आएगा। तो बस इसी तरीके से आसान भाषा में आप लोग को इसको solve करना रहता है। लेकिन बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, लगते हैं क्लास इंटरवल बनाने तो ग्रुपिंग मेथड करने लगते हैं। ये सारी चीज़ों में आपके परेशान नहीं होना है, एकदम आसान मेथड का यूज करिए और आंसर ला करके रख दीजिए, बस आपको पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। अब देखिए मेजर ऑफ डिस्पर्सन के बारे में पूछा हुआ है, मेजर ऑफ डिस्पर्सन के एग्जाम्पल के साथ समझाइए एकदम अच्छे से। तो चलिए थोड़ा सा इसको भी जान लेते हैं।
देखिए मेजर ऑफ डिस्पर्सन क्या होता है, मेजर ऑफ डिस्पर्सन में हम लोग स्टडी करते हैं स्कैटरनेस ऑफ ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन का जो स्कैटरनेस होता है, स्कैटरनेस का मतलब होता है बिखराव। बिखराव जो होता है वो क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है, और इस स्टडी को हम लोग मेजर ऑफ डिस्पर्सन कहते हैं। ठीक, dispersion measure that the extent to which items vary करते हैं सेंट्रल वैल्यू के साथ, और सेंट्रल वैल्यू का मतलब क्या होता है, मीन मीडियन मोड। ठीक, तो ये बातें आप लोग इसमें लिख सकते हैं। ठीक, तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा और जान लीजिए, थोड़ा सा क्लासीफाई इसको कर दीजिए। मेजर ऑफ डिस्पर्सन में कौन कौन से टाइप आते हैं, तो ये हमारा इसमें दो चीज़ आता है, एब्सोल्यूट मेजर ऑफ डिस्पर्सन आता है और रिलेटिव मेजर ऑफ डिस्पर्सन आता है। इसके बारे में थोड़ा सा और भी डिटेल लिख लीजिए, रेंज के बारे में। उसके बाद क्वालिटाइल डेविएशन होते हैं, इसमें मीन डेविएशन होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन का फार्मूला आपको रख के समझा ही दिया है। ठीक, उसके बाद लोरेंज कर्व होता है, ठीक, कोफिशिएंट ऑफ रेंज होता है, कोफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन होता है, कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन होता है। उसके बाद और क्या क्या चीज़ें होते हैं यहाँ पर देखिए लिखा गया है, यहाँ पर बता रहा हूँ आप लोग। कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन होता है, कोफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन होता है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन होता है, ये सारी चीज़ें हमारा इसमें आता है। अब थोड़ा सा एग्जाम्पल भी दे दीजिए एक दो का, एक दो का एग्जाम्पल कैसे देंगे, जैसे रेंज के बारे में लिख लीजिए कि रेंज क्या होता है। रेंज जो होता है एक simplest absolute measure of dispersion होता है, जो कि शो करता है डिफरेंसेस किसके किसके बीच का, हाईएस्ट और लोवेस्ट वैल्यू के सीरीज के जो बीच का डिफरेंसेस होता है उसको शो करता है। रेंज इक्वल टू क्या होता है, L minus S. L minus S इसका फार्मूला होता है रेंज का। एल का मतलब क्या होता है, एल का मतलब होता है लार्जेस्ट ऑब्जर्वेशन, एस का मतलब होता है स्मॉलेस्ट ऑब्जर्वेशन। जैसे यहाँ पर कोई डाटा दिया गया है, अब इसका रेंज कैसे निकालेंगे, रेंज इस तरीके से निकालेंगे, हमारा सबसे स्मॉल डाटा कौन है, टू है, और सबसे बड़ा यहाँ पर डाटा कौन है, टेन है। तो ये हमारा जो होगा ये लार्जेस्ट ऑब्जर्वेशन होगा और ये हमारा क्या होगा, स्मॉलेस्ट ऑब्जर्वेशन होगा। तो फार्मूला क्या है, लार्जेस्ट में से स्मॉलेस्ट को घटाएंगे तो लार्जेस्ट हमारा कितना है, टेन है, और स्मॉलेस्ट कितना है, टू है। तो इसको घटाएंगे तो हमारा कितना रेंज निकल के आएगा, रेंज निकल के हमारा आ जाएगा एट। तो इस तरीके से निकालेंगे आप लोग इसको। तो बस ऐसे ही आप लोग एग्जाम्पल के साथ रख देना, एक एग्जाम्पल और रख देना यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन का जो क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, बस ऐसे ही सॉल्व करना है आपको। दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन डिस्कस करना है हाइपोथेसिस टेस्टिंग के जो पैरामीट्रिक डाटा होते हैं इनके बारे में डिस्कस करना है। तो हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्या होता है ये तो आप लोग को समझा ही दिए हैं, ठीक। तो इसके बारे में थोड़ा सा और देख लीजिए पैरामीट्रिक डाटा में। एक बार फिर से जल्दी से इसको रिवीजन हो जाएगा आपका। हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्या होता है ये बता दिए हैं, इनके ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं ये भी बताएं, हाइपोथेसिस टेस्टिंग में क्या होते हैं, नल हाइपोथेसिस, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस होते हैं। हाइपोथेसिस टेस्टिंग का अगर हम लोग बात करें एरर कौन कौन से आते हैं, तो दो टाइप के एरर आते हैं, टाइप भी एरर का बता दिए हैं। उसके बाद हम लोग को यहाँ पर जानना है पैरामीट्रिक टेस्ट। तो पैरामीट्रिक टेस्ट में क्या होते हैं, पैरामीट्रिक टेस्ट जो होता है ये स्टैटिकल टेस्ट होता है जो कि बनाता है एब्जॉर्प्शन अबाउट the parameter के बारे में, of the population of distribution from which one data जो कि ड्रा किया जाता है। पैरामीट्रिक टेस्ट क्या होता है, एक टेस्ट होता है जिसमें सैंपल डाटा आते हैं, कहाँ से आते हैं, पॉपुलेशन से, जो कि फॉलो करते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का, जो कि बेस्ड होता है किसके ऊपर, फिक्स टेस्ट ऑफ पैरामीटर के ऊपर क्या होते हैं, ये बेस होते हैं, जो कि हमारा पैरामीट्रिक टेस्ट होता है। इनके बारे में थोड़ा सा और भी कुछ लिखना चाहते हैं तो ये भी डिटेलिंग कर सकते हैं इसमें, बस और कुछ नहीं लिखना है, बस इतना ही कर देंगे, बहुत है इससे।
अगला क्वेश्चन देखिए आया हुआ है, इनोवा टेस्ट के बारे में क्या करना है, इसको एक्सप्लेन करना है पूरा का पूरा। इनके थोड़ा सा जो सिग्निफिकेंस होते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो क्या होते हैं एनोवा टेस्ट? एनोवा टेस्ट में आप लोग को बताएं हैं one way test and two way test होते हैं, इसको पूरा समझाएं थोड़ा सा। चलिए इसको भी जल्दी से देख लेते हैं। यहाँ पर इससे आपको अनुभव हो जाएगा कि हाँ क्वेश्चन किस तरीके से एग्जाम में आते हैं और हमें किस प्रकार से solve करना है, ये मेथड आपको पता चल जाएगा। इसीलिए हम लोग क्वेश्चन को solve करते हैं। तो चलिए जानते हैं कैसे करना है इसको। तो इसमें आप लोग को क्या बताया थे, one way and two way technique होता है। इसमें दो टाइप के एनोवा होते हैं, एक होता है वन वे एनोवा, दूसरा हमारा होता है टू वे एनोवा। तो ये क्या होते हैं, एनालिसिस ऑफ वेरिएंस होते हैं, जो कि क्या होते हैं, एक एक्सट्रीमली टेक्निक होते हैं, जो कि कंसर्निंग रिसर्च होते हैं, रिसर्च फील्ड में होते हैं। आप economic, biology, education, psychology, sociology, business, industry, ये सब में क्या होते हैं, ये सब के फील्ड में ये एक्सट्रीमली एक टेक्निक होता है, जो कि क्या होता है सेवरल अदर डिसिप्लिन। और इस टेक्निक का यूज किया जाता है कब, जब मल्टीपल सैंपल का काज इन्वॉल्व होता है। ठीक, तो ये सारी चीज़ें आप लोग इसमें लिख सकते हैं आसान भाषा में। दो टाइप के होते हैं, दोनों टाइप के बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेलिंग करना चाहते हैं तो दोनों टाइप का डिटेल आप लोग यहाँ पर आसानी से इसको वीडियो को रोक रोक करके लिख सकते हैं। नहीं लिखना चाहते हैं तो नोट्स शेयर कर दिया हूँ, वहाँ से आप लोग इसको लिख लेना। समझ गए आप लोग? अब एक एक टॉपिक को समझाने बैठूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा और वीडियो आपका एक से डेढ़ घंटे का बन जाएगा। तो लेक्चर बहुत छोटा रहेगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है और आपको solve कहाँ से करना है। नोट्स शेयर कर दिया हूँ, वहाँ से थोड़ा बहुत पढ़ लेंगे तो आपका तैयार हो जाएगा, बस पता चल जाए क्वेश्चन को कैसे solve करना है। अब इसमें आप लोगों को प्लेगरिज्म के बारे में तो बता ही दिए हैं, नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट के बारे में प्लेगरिज्म रिसर्च क्या होते हैं, क्या होते हैं, क्या नहीं होते हैं। नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट के बारे में भी हम लोग बात कर लिए हैं, क्या होता है क्या नहीं होता है। ठीक, बात करते हैं हम लोग एक्सेल एंड एसपीएसएस क्या होता है, थोड़ा सा इनको भी जान लेते हैं। इसमें आपको केवल एक्सेल के बारे में और इसके बारे में दोनों का एप्लीकेशन क्या होता है, ये दोनों का एप्लीकेशन क्या होता है, वही चीज बस लिखना है, एक्सेल और एसपीएसएस का। तो चलिए दोनों का एप्लीकेशन जल्दी से देख लेते हैं। तो एक्सेल के बारे में यूनिट फोर में आप लोग पढ़े हुए हैं, इनका एप्लीकेशन क्या होता है ये जान लेते हैं, फिर एसपीएसएस का फुल फॉर्म भी देखेंगे और इनका एप्लीकेशन भी देखेंगे। तो एक्सेल का एप्लीकेशन क्या होता है, ये जो होता है नेम लिस्ट डाटा रिकॉर्ड को मैनेजमेंट के लिए इसका यूज किया जाता है। ये परफॉर्म किया जाता है मैथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए, जो कि डेली बिजनेस में यूज किया जाता है। इन्वेंट्री मेजरमेंट के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्रिएट फॉर्म कंसोलिडेट रिजल्ट होता है इसका, ठीक, एनालिटिकल टूल में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कॉर्पोरेट बजटिंग में भी इसका यूज किया जाता है। एक्सेल का यूज हमेशा अच्छा काम के लिए यूज किया जाता है। ये सारी चीज़ यहाँ पर एक्सेल में काम करते हैं। जो लोग एक्सेल का यूज किए हुए हैं कंप्यूटर लैपटॉप में, उन्हें इनके बारे में पता होगा। एसपीएसएस का फुल फॉर्म क्या होता है इसको जान लीजिए, फिर हम लोग इसका बात करते हैं एप्लीकेशन के बारे में। एसपीएसएस का फुल फॉर्म क्या होता है, statistical package for the social science. अब इनके बारे में डिटेल आपको अगर लेक्चर में बताए हुए हैं ठीक है, नहीं बताए तो समझा देंगे आपको लेक्चर में ही, ठीक। तो इनका एप्लीकेशन क्या होता है जान लीजिए। यहाँ पर इसका यूज किया जाता है मार्केटिंग रिसर्च में, हेल्थ रिसर्चर में, सर्वे कंपनी में, गवर्नमेंट इनिशिएटिव में, एजुकेशन रिसर्च में, मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन में, ये सारी चीज़ में इसका यूज किया जाता है। तो ये होता है।
तो इसी के साथ दोस्तों आपका Biostatistics and research methodology का पूरा का पूरा सॉलिड पेपर सॉल्व हो गया है 2022 और 23 का। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और आप लोग कौन से पेपर को और भी सॉल्व करवाना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.